हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू अल अफ यू इन दिस न्यू लिक्चर ओफ सिविल इंजिनेरिंग फ्रेंट्स आज हम सभी हाइड्रोलिक्स के एक स्पेशल टॉपिक जिसमें की हमें टोटल प्रेशर और पोजिशन ओफ सेंटर ओफ प्रेशर डिटर्माइन करना है उसका एक न तो चलिए फ्रेंट्स पहले हम इसका कोस्टन पढ़ लेते हैं यहाँ पर दिया हुआ है और सर्कूलर प्लेट ओफ फोर मीटर डाया मीटर इज इमर्जड इन ओयल ऑफ इस पेसिफिक ग्रैविटी 0.80 सच डैट इस ग्रेटेश्ट एंड लिस्ट देफ्ट बिलो डैट फ् के लिस्ट देफ्ट जो है वो 2.5 मीटर की दूरी परिष्थित है तो कर रहा है केल्कुलेट टोटल प्रेशर ऑन वन फेस ऑफ दा प्लेट एंड सकेंड है पोजिशन ऑफ दा सेंटर ऑफ प्रेशर तो फ्रेंट्स इसका सॉनलूशन देखने के लिए सबसे पहले हम यह दे सर्कुलर प्लेट आ जिसमें की डायविटर दिया हुआ है सर्कुलर प्लेट का जो यह दाय मीटर है यह हमारा है कर तो यह दिस्टेंस जो हैंनों तो ये भी distance हो जाएगा 4 meter दोस्तो मैंने आप सभी को इसमें ये circular plate का ये top view दिखाया है और इस top view का अगर मैं edge view देखू तो यही है आपका edge view यदि ये diameter 4 meter है तो ये भी distance जोगा वो भी 4 meter जोगा अब जैसा की question में कहा गया था कि ये free liquid surface है दोस्तो तो ये circular plate का greatest depth था वो है 5.5 meter और इसका list depth जो है 2.5 meter तो ये जो आपका circular plate है ये आपका circular plate इससे कुछ ना कुछ angle पर बनाएगा तो हम सवाल ये उठती है कि आखिर ऐसी जब question में situation थी तो वो inclined state में क्यों हो गई तो दोस्तो यदि हम इसका greatest और list depth का अगर हम अंतर निकालते हैं जो कि है 5.5 minus 2.5 तो दोस्तो हमें निकलता है equals to 3 meter ये दोस्तो 3 meter जो है ये अगर हमारी circle की diameter यानि की ये 4 meter के बराबर नहीं ना है दोस्तो यदि अगर ये difference हमारी diameter के बराबर हो जाती तो वो vertical state में होती जैसा कि हमने पिछले lecture में देखा है लेकिन यहाँ पर इसका difference इसके diameter के बराबर नहीं आ रहा है तो हम आसानी से समझ लेंगे कि ये inclined state में होगा दोस्तो वो circular plate की vertical state में total pressure और center of pressure यदि आपने नहीं देखी है तो वो मैंने पिछले lecture में बताया है इसकी link description में दी हुई है वहाँ से जाके आप देख सकते हैं तो दोस्तो हम आगे यहाँ पर यह देखते हैं कि यह जो circular plate है यह हमारा free liquid surface यह थीटा degree का angle बना रहा है अब दोस्तो चुकि यहाँ पर हमारा यह distance है 2.5 meter और यह distance हमारा 5.5 meter हम इसमें construction यह करते हैं कि हम एक line AM यह free liquid surface के parallel draw करते हैं यह angle अगर दोस्तो हमारा यहाँ थीटा angle बन दा है तो यह भी angle वहाँ पर ठीटा ही बनेगा और चुकि यह parallel line है एक दूसरे के इसलिए यह अगर 2.5 meter है तो यह भी होगा 2.5 meter और दोस्तो हमारा यह जो distance निकल कर आएगा वो distance हमारा 5.5 मैनस 2.5 that is 3 meter यह हमारा distance निकल कर आएगा दोस्तो उसके बाद यह जो है 2.5 meter ह हमारा यह भी हो जाएगा 2.5 meter दोस्तो मैंने यहाँ पे चितर में आप सभी को दिखाया है h bar और h star आखिर यह h bar और h star है क्या हम वो समझते हैं तो दोस्तो यह circular plate की जो cg की जो point है उसी cg point की जो यह depth है free liquid surface से उसी depth को कहा जाता है h bar जो कि यहाँ पे distance bj से दिखाया गया ह है और दोस्तो हमें पता है कि हमारा center of pressure का जो point होता है वो centroid से नीचे होता है तो इसकी जो स्थिती है यानि depth of center of pressure from the free water surface यही दिखाता है हमारा h star तो दोस्तो उसके बाद हम दिखते हैं हमें question में क्या क्या दिया हुआ है तो मैंने लिखा है die of circle equal to 4 meter specific gravity of oil equals to 0.80 meter greatest depth of the plate from free oil surface वो की हमारा 5.5 meter दिया हुआ है और उसके बाद हमारा यह least depth यानि की यह depth हमारा दिया हुआ है 2.5 meter तो दोस्तो यह theta angle of inclination तो मैंने आप सभी को जो जो में वो बताया था अभी जो जो concept आपको समझाया है वही सारी concept मैंने यहां पर लिखा है और आगे जब हम चलते हैं तो दोस्तो अब हम देख सकते हैं कि हमारा जो यह triangle है GAF यानि की triangle GAF तो दोस्तो GAF में अभी मैंने आपको बताया था कि यह distance ह हमारी निकल कर आएगी 3 मीटर यह distance 3 मीटर निकल कर आएगी और दोस्तो यह हमारी distance 4 मीटर और यह angle है theta अगर हम sin theta यहाँ पे निकल देते हैं तो 3 by 4 निकल जाएगा यानि कि sin theta की value हमें मालूम हो जाएगी तो दोस्तो मैंने यहाँ पे लिखा है sin theta equals to GF upon GA that is 3 upon 4 मीटर तो द उसके बाद यदि हम triangle ABC में देखते हैं दोस्तो कि हमारा यह triangle यहाँ पे है ABC यानि यह triangle दोस्तो तो इस triangle में यदि हम देखते हैं तो हमारा जो यह sin theta हो जाएगा वो हो जाएगा BAC upon BA, BA की value हमें यहाँ पे 2 मीटर डिटर्माइन है और हमे sin theta की value अभी हमने जश्ट निकला है तो हम BC की value दोस्तो आसानी से calculate कर सकते हैं तो वही मैं यहाँ पे लिखा है कि sin theta equals to BC upon BA तो sin theta की value 0.75 अभी हमने जश्ट देखा था तो BC equals to हो जाएगी 0.75 into 2 मीटर that is BC की हमारी value निकल कर आ गई है 1.5 मीटर तो दोस्तो आप देख सकते हैं कि हमारी जो value थी BC, BC की value हमने भी द अगर हम यहाँ पे यह distance 2.5 मीटर add कर दे तो हमें total distance BJ यानि की h bar निकल जाएगा h bar यानि की depth of cg from the free liquid surface तो हमारी यहाँ पे bg हो गई BC plus cj, BC की value 1.5 मीटर और cj की value 2.5 मीटर चितर में आप देख सकते हैं तो यहाँ पे h bar की जो दूरी है हमारी वो 4 मीटर निकल के आ गई ह दोस्तो हम सभी जानते हैं कि total pressure जो determine किया था वो एक formula wa h bar से calculate की जाती है जहाँ पे wa specific weight of the liquid a है area of the plate and h bar है distance of the cg from free liquid surface जो की हमने यहाँ पे calculate की है तो चुकी हमारा question में दिया हुआ है दोस्तो specific gravity ही सिर्फ दिया हुआ oil का तो हम specific weight of oil लिख सकते हैं specific weight of water into specific gravity of oil that is specific weight of water होती है 9.81 kN per meter q into 0.80 हो जाएगी तो हमारा specific weight of the liquid यहाँ पे निकल कर आ गया है specific weight of the oil 7.848 kN per meter q और हम जानते हैं कि circle की जो area होती है वो होती है 5 by 4 d square calculate करने पर हमें 12.56 m2 निकल के आ रही है तो दोस्तो total pressure के formula में अगर हम यह तीनों की value अगर हम put करते हैं तो हमें total pressure की value निकल के आती है 394.48 kN दोस्तो हमने question का पहला part यानि की total pressure determine कर लिया है अब friends question के दूसरे part में कहा गया था कि position of the center of pressure निकलने के लिए तो वो जो निकला लाया था उसकी एक formula होती है ig sin square theta upon a h bar plus h bar यहाँ पे आखिर ig है क्या तो दोस्तो ig वो है moment of inertia of the circular plate about its centroidal axis जिसकी formula होती है pi by 64 d to the power 4 तो d की value हमारे d ही थी 4 meter तो इसकी value जब हम इसमें put करते हैं तो हमारे निकल कर आता है 4 pi और उसके बाद दोस्तो जब हम इन सभी की value इसमें put कर देते हैं ig की value हमारी है 4 pi sin square theta sin theta हमारा निकल कर आया था 0.75 तो उसकी square की हमने upon area area हमारी है 12.56 और दोस्तो h bar यह था हमारा वो था 4 meter plus यहाँ पे फिर से h bar यानि की 4 meter इन सभी को जब हम दोस्तों calculate करते हैं तो हमारा निकल के आता है h star equals to 4.140 meter यानि की depth of center of pressure is at a distance of 4.140 meter below the free oil surface in other words इसे हम यह भी कह सकते हैं कि depth of center of pressure is at a distance of 0.140 meter below the cg of the plate तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सभी को यह वीडियो बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया हो यदि वीडियो अच्छी लगी तो like और subscribe करें करें।